नमस्कार, NIOS के DLA कारिक्रम में आपका स्वागत है मैं निरंजन सहाई, प्रोफेसर हिंदी तथा आधुनिक भारती भाष्रा विभाग महात्मा गांधी काश्य विद्यापीठ वारानसी प्रिय विद्यार्थियों, आज आपसे मैं पाठिक्रम संख्या 503, ब्लोक 1, एकाई 3, अर्थात साहित्तिकी विधाएं विशय पर बाचित करने जा रहा हूँ अक्सर लोग साहित्तिक रचनाओं को बहत चाव से पढ़ते हैं प्राय लोग यह कहते हैं कि कैसे किसी रचना ने उनका जीवन बदल दिया या फिर यह कि साहित्ति पढ़कर विक्ति सम्वेदन श्रीलता के विभिन आयामों से परिचित होता है आदी आदी यह प्रश्न उठना एकदम स्वाभाविक है कि वे कौन से तत्व हैं जो किसी रचना को साहित्ति गुणों से संपन्न कर देते हैं या अविव्यक्ति के विविध रूपों को साहित्ति संसार ने किन रूपों में पहचाना है रचने और देखने की आदिम वृत्ति ने जिन अव्यक्ति कौशलों को संभव किया उनमें कविता पहले आई मानो जीवन की लंबी यात्रा के बाद अनेक नई परिस्थितियां, चुनौतियां, सपने, संघर्ष और प्रतिबध्धताएं भी उभरी ऐसा लगा कि पद्य या कविता के रूपाकार में बहुत बातों को कहने में सफलता नहीं मिल पा रही है एतिहासिक और सामाजिक, सांस्कृतिक भूमियां भी नए परिवेश का निर्मान कर रही थी फिर गद्य विधाओं का संसार बना यह अकारण नहीं है कि कावि सर्जक संसार ने एक जमाने में यह समझा था कि गद्य कवियों का निकश है खड़ी बोली हिंदी की कविता में गद्य का आना भी एक युगांत कारी घट्टा थी महाकवी सूरेकांत्रिपाठी निराला ने सुधा पत्रिका में 13 अक्तूबर 1923 की संपादेकिये टिपणी में लिखा गद्य जीवन संग्राम की भी भाषा है आचाय रामचन शुक्ल ने आधुनिक काल को गद्य काल कहा है दरसल आधुनिक काल के पहले हिंदी साहित प्रायः पद्यात्मक ही रहा लेकिन आधुनिक काल में गद्य का महत्व साहित का केंद्रिय विशय बन गया हिंदी गद्ध के पूरुपीठी का आधुनिकता है गद्ध की विधाओं के बारे में जानने से पहले कविता की आधार भूत समझ बना ले प्रिविध्यार्थियों यह समझने की कोशिस करें कि कविता है क्या या कविता को हम कैसे समझेंगे कविता की वन्षगत विशिश्टा ले है कोई ऐसी कविता नहीं लिखे जा सकती जिसमें ले का निर्वाह न किया गया हूँ कविता में बिम्बों का सधा प्रियोग होता है यहां यह उलेक करना जरूरी नहीं कि बिम्ब कई बार शब्द में नहित होता है तो कई बार वाक्य में और अनेक बार तो पूरी कविता मिलकर एक बिम्ब का ही निर्मान करती है बिम्ब का मतलब होता है शब्द वाक्य या पूरी कविता में निर्मित चित्र पुरानी कविता और नई कविता पर विचार करने की जरूरत है पुरानी कविता छंदो बद्ध होती थी प्रायह उनमें तुकों का निर्वा होता था आधुनिक काल में छंद के बंधन शिथिल हो गये यहां तक कि छंद मुक्त कविता का लेखन युग धर्म भर बन गया निराला ने कविता में छंदों की मुक्ति को मनुष्यों की मुक्ति से जोड़ा आईए अब कविता के बाद जो अन्य गद्य विधाएं आई हैं साहित्य के संसार में यानि कविता के अलावा साहित्य की जो अन्य विधाएं हैं उनके बारे में अपनी समझ बनाने का प्रयास करें अन्य शब्दों में विविद गद्य विधाएं क्या हैं इसे समझने की कोशिस करें अधिकांश आधुनिक गद्य विधाओं का जन्म भारतिंद्य यूग में हुआ इस यूग में जन्म लेकर विक्सित होने वाली तीन साहितिक विधाएं हैं नाटक, निवन्द और उपन्यास भारतिंद्य यूग से पहले नाटक के नाम पर मिलने वाली रचनाएं नगण्य हैं और वे विधाई रूप से नाटक हैं भी या नहीं इस पर मत्भेद है नाटक और एकांकी को दृष्ष्य कावे के संग्या दे गई इनका मंचन होता है अभिने, समवाद, रंग सज्जा जैसे विश्ष्षताओं को धारन करने के कारण इनकी लोग प्रियता किसी भी साहितिक विधा से अधिक रही नाटक कई अंकों का हो सकता है, एकांकी में एक अंक ही होता है आईए उपन्यास और कहानी के बारे में अपनी समझ साफ करें प्रिय विध्यार्थियों, उपन्यास और कहानी समरूप गद्य विधाएं हैं उपन्यास प्राय जीवन के व्रिहत्तर फैलाव को अपनी परिधी में समेटता है आकार की व्यापती अधिक होने के कारण इसे पढ़ने में ज्यादा वक्त लगता है कहानी में जीवन के फैलाव के पेक्षा घटना प्रधानता को मुख्य आधार बनाया जाता है जहां उपन्यास कई बैठकों में पढ़ना सम्भो है, वहीं कहानी प्राय एक बैठक में पढ़ना सम्भो होता है आईए, एक अत्यंत लोगप्रिय गद्य विधा निवन्ध के अध्यापन के सिलसिले में भी कुछ बात करें पहले यह समझें कि निवन्ध कहते किसे हैं भारतिय परंपरा गद्य को कवियों की कसवटी कहती है आचैर रामचन शुक्ल का विचार है यदि गद्य कवियों की कसवटी है तो निवन्ध गद्य की कसवटी है इस विधा में गद्य का निजी रूप दिखाई पड़ता है निवन्ध का क्षेत्र अत्यंत व्यापक है इतिहास, पुरा तत्व, दर्शन, विज्ञान, आलोजना, जीवन मिमानसा किसी भी विशय पर निवन्ध लेखन किया जा सकता है प्रतेक निवन्ध लेखक की एक विश्रिष्ट शैली भी होती है निवन्ध को परिभाशित करने के विविद प्यास हुए है गुलाब राय ने अपनी बहुचर्चित रशना कावे के रूप में कहा है निवन्ध उस गद्य रचना को कहते हैं जिसमें एक सीमित आकार के भीतर, किसी विशय का भढ़नन या प्रतिपादन एक विशेश निजीपन, स्वचंदता, सौस्टव और सजीवता, तथा आवश्यक संगती और संबध्धता के साथ किया गया हो रिपूर्टाज और रेखा चित्र भी आजकल पाठिक्रमों में शामिल किये जाते हैं इसलिए उनके बारे में समझ बनाना जरूरी है रिपूर्टाज और रेखा चित्र आधनिक गद्ध की चर्चित विधाएं हैं इन विधाओं को पढ़ते या पढ़ाते समय सबसे पहले यह बताने की जरूरत है कि इन विधाओं का स्वरूप क्या है तथा अपनी किन विशेस्ताओं के कारण ये अन्य समरूप विधाओं से अलग हैं उधारण के लिए यह जानना जरूरी है कि रिपूर्टाज रिपूर्ट से कैसे अलग है या रेखा चित्र और संस्मरण में किन बिंदों के आधार पर फर्क किया जा सकता है रिपूर्टाज क्या है आईए इसे समझें किसी घटना को सम्वेदनशील सजीविता के साथ इस तरह प्रस्तुत किया जाए कि वह अख़बारी समाचार की निरजीव तटस्थता से आगे बढ़कर मनुष्य की समग्र चिन्ताओं और उनके सौंदर इबोध को प्रकट करे तब उसे रिपूर्टाज कहते हैं हिंदी साहितिकोष भागदो के अनुसार रिपूर्टाज फ्रांसीसी भाषा का शब्द है और अंग्रेजी शब्द रिपूर्ट से इसका गहरा संबंध है रिपूर्ट किसी घटना के यथा तथ्य साध्य वर्णन को कहते हैं रिपूर्ट सामानित है समाचार पत्र के लिए लिए लिखे जाती है और उसमें साहितिकता नहीं होती रिपूर्ट के कलात्मक और साहितिक रूप को रिपूर्टाज कहते हैं अक्सर रिपूर्टाज की चर्चा करते समय अखबारी समाचार से उसके अंतर को स्पष्ट किया जाता है रिपोर्ट या रपट में जहां सूचना संयोजन और तटस्त अभ्यक्ति का संकलन महत्वपूर्ण है वहीं रिपोर्टाज में सूचना संयोजन से अधिक समग्र मनुष्य की तलाश महत्वपूर्ण है और तटस्त अभ्यक्ति की जगा सम्वेदन श्रीलता का पुट उसे आत्मिय पाठ की विशेस्ता प्रदान करता है रिपोर्ट या रपट में जहां सूचना संयोजन और तटस्त अभ्यक्ति का संकलन महतुपूर्ण है वहीं रिपोर्टाज में सूचना संयोजन से अधिक समग्र मनुष्य की तलाश महतुपूर्ण है और तटस्त अव्यक्ति की जगा समेदन श्रीलता का पुट उसे आत्मिय पाठ की विशेस्ता प्रदान करता है इसे एक उधारन से समझे यदि कहीं अकाल पढ़ता है और उसकी आकड़ा गत जानकारी दी जाती है तो वह रिपोर्ट है लेकिन यदि उस अकाल का असर मनुष्य के रोजमर्रा की जिन्दगी पर किस रूप में पढ़ा जिसमें कारूनिक इस्थितियों का वर्णन हो और उन तैयारियों की अनुपलब्दता की भी बात की जाए जिनके चलते बड़े बड़ी संख्या में लोगों की जीवन पर संकट आ गया हो इन भावनाओं को शामिल कर जब हम रिपोर्ट को लिखेंगे तब वर रिपोर्टाज में रुपांतरित हो जाएगा आईए रेखाचित्र के बारे में अपनी समझ साफ करें रेखाचित्र भी गद्य साहित्य के आध्विनिक विदा है यनि रेखाचित्र का जन्म और विकास कहानियों उपन्यासों के बाद हुआ प्राय रेखाचित्र के बाद करते हुए लगभग समान गद्य विधा संस्मरणक का भी नाम लिया जाता है लिहाजा यह जरूरी है कि इन विधाओं की प्रकृते स्पर्ष्ठ करने के साथ ही इनके बीच मौझूद सूक्ष्म अंतरों पर भी एक नजर डाली जाए रेखाचित्र को अंग्रेजी के इसकेच का पर्याय के रूप में ग्रहन किया जाता है रेखाओं और रंगों की बहुलता को महत्वन न देकर यदि कोई चित्रकार इनी गिनी रेखाओं के माध्यम से एक सार्थक रूप गढ़ ले तब उसे इसकेच कहते हैं उसी तरह रेखाचित्र लेखक कम से कम श्रब्दों के माध्यम से किसी व्यक्ति, वस्तु या द्रिश्य का अंगन कर देता है विद्यार्थियों इसे समझने का प्रयास करें जब रेखाचित्र में कोई विद्या हमारे सामने आती है तब प्रया उसमें ऐसे द्रिश्य का वर्णन जरूर होता है जहां संबंधित पात्र की बारीक से बारीक रंग और बनावगत विशेस्ता स्पष्ठ हो जाती है उदारण के लिए महादेव वर्मा की करेखाचित्र गिल्लू देख सकते हैं या गवरागाय देख सकते हैं संस्मरण में इस्मृति की केंद्रिय भूमिका होती है यानि जहार एक चित्र देश को महत्व देता है अन्य शब्दों में चित्रन को महत्व देता है वहीं संस्मरण स्मृति को यह समझना भी जरूरी है कि दोनों की विशेस्ताएं एक दूसरे में नजर आ सकती हैं पर हम अंतर के लिए यह देखेंगे कि रचना में किंद्रियता किसे हासिल हुई है अंतर करते समय हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि रेखाचित्र किसी ऐसे पात्र पर आधारित होता है जो इतिहास प्रसिद्ध नहीं होता है यानि रेखाचित्र में किसी पशु, पक्षी या साधारन मनुष्य का वर्णन होता है जबकि संस्मरन किसी प्रिसे द्व्यक्ति या विशय पर आधारित होता है उधारन के लिए महादेवी वर्मा के गौरा गाय या घीसू पर लिखे रेखाचित्र और निराला सुवद्रा कुमारी चौहान पर लिखे संस्मरन को हम याद कर सकते हैं उधारन के लिए इसे और इस परस्ट से समझें इस परस्टता से समझें आपने यह समझा कि यदि गाय जिसका नाम गौरा है उस पर वर्णन किया जाए उसकी सारी रिख बनावट पर वर्णन किया जाए तब वह रेखाचित्र है जबकि निराला, सुभद्रा कुमारी चोहान या महत्मा गांधी जैसे बड़ी हस्तियों पर उनकी आद करते हुए कोई साहितिक रश्ना लिखा जाए लिखी जाए तब उसे हम संस्मरन के रूप में रेखांकित कर सकते हैं रेखाचित्र किसी विद्यार्थी के स्मृतियों में अनेक ऐसी आदतों भाषा अनवहों को जोड़ता है जिन से परिवेश को अलग तरीके से देखने कहने की समझ का विस्तार होता है यह संभव है कि किसी रेखाचित्र के अध्यान के बाद परिवेश में शामिल साधारण चित्रों की और साधारण विश्युषताओं को बेहतर तरीके से समझने का अवसर मिले अब सवाल यह है कि कोई विद्यार्थी संस्मरन से गुजर कर क्या हासिल करता है दरसल कोई भी बेहतरीन संस्मरन उसके जीवन में यह अवसर मुहया कराता है कि वह अतीत के किसी प्रसंग की और फिर से जाए उसे वह अपने समय की बुनावटों और भाषा में पुनर रचित कर सके संस्मरन से मिलते जुलती एक गद्य विधा जीविनी भी है जीविनी में किसी सम्मानित विक्ति की उन विशेस्ताओं का उद्गाटन किया जाता है जिनके चलते वह एक मशूर शक्सियत में रूपांतरित होता है आईए इस गद्य विधा के बारे में थोड़ी और जानकारी हासिल करें हिंदी साहितिकोष भागेक कवर्णन इसंदर में उलेखनी हो सकता है उसके अनुसार किसी विक्ति विशेस के जीवन विर्तांत को जीविनी कहते हैं जीविनी का अंग्रेजी परयाय लाइफ अथवा बायोग्राफी है हिंदी में जीवनी को जीवन चरित अथवा जीवन चरितर भी कहा जाता है इनमें कोई मौलिक अंतर नहीं जान पड़ता कालांतर में आधुनिक और संक्षिप्त होकर जीवनी बन गया प्रिविद्यार्थियों विभिन गद्यविधाओं के बारे में आपने अपनी समझ साफ की प्राय कविता पर बाचित करते समय यह फर्क करना मुश्किल हो जाता है कि आखिर पुरानी कविता और नई कविता में फर्क करते हुए उनके अध्येन अध्यापन के तरीकों में क्या बदला लाया जाए इसे थोड़े और विस्तार से समझने की ज़वरत है पुरानी कविता में छंदो बद्धता और तुकांत की विशेस्ताएं खास तोर पर मुखर होती थी अर्थात पुरानी कविता के बारे में यदि हम कोई समझ बनाने का प्रयास करें तो शास्त्र के छंद बद्धता के विभिन नियम की जानकारी होना आवश्यक है उसी तरह अलंकारों की समझ का होना भी आवश्यक है आधुनिक काल में रचनाकारों को ऐसा लगा कि जीवन के बड़े सच या अनकहे सच को कहने के लिए जो शैली प्राचीन काल में अपनाई गई थी यानि चंद बद्धता और तुकों का निर्वाह उसके कारण बहुत सारी बातें छूट जा रही हैं जो की जटिल और निरंतर बदलते हुए समाज में कहना आवश्यक है इसी लिए आधुनिकाल की कविताओं में चंद के बंधन को तोड़ दिया गया तुकों के निर्वाह के बारे में भी राय बदली और चंदों के बंधन और तुकों के निर्वाह से ज्यादा जरूरिया समझा गया कि जो बात कही जानी है उसके बारे में ज्यादा बहतर तरीके से कही जाए और यदि ये बाधाएं उस बात को कहने में आती हैं तो उन्हें छोड़ दी जाए इसलिए आधुनिक काल में छंद के बंधन को तोड़ दिया गया तुकांत रशनाओं का भी दौर गया सवाल यह है कि आधुनिक काल की कविताएं जब छंद को छोड़ दी या तुको को छोड़ दी तब उनमें नया क्या आया दरसल आधुनिक काल की कविताएं जो सौंदर बोध की अन्य अभ्यक्तियां होती हैं उनके अधिक करीब गई अर्थात कविता नाठक से संवात को ले आई कविता फोटोग्राफे से रंगों के सूक्ष मवरणन को ले आई इसलिए आज जो कविताएं लिखी जा रही हैं उनमें किसी दृश्री का वर्णन देखते हुए हम महसूस कर सकते हैं कि उसमें बारीक से बारीक विवरणों को पकड़ने की आवाज मुखर है या उसमें समवात की ललक मुखर है इस तरह आपने पुरानी कविता और नई कविता के अध्यापन के विवित विश्यों के बारे में भी जानकारी प्राप्त की अपने बात समाप्त करने के पहले आपसे या साजा करना मुझे आवर्शक लग रहा है कि विधाएं जो कई बार समरूप दिखाई पड़ती हैं उनके बारे में हमारी समझ कैसे साफ होगी अभी आपने पुरानी कविता और नई कविता में अंतर के कौन से बिंदो निर्धारित किये जा सकते हैं इनकी समझ बनाई एक बात और भी समझना जरूरी है कि चाहे पुरानी कविता हो या नई कविता हो उनमें दो विशेस्ताएं ऐसी होती है जो शुरू से अब तक कविता की आधार भूत विशेस्ताओं के बारे में शामिल रही एक कविता में शामिल लै आज तक कोई ऐसी कविता नहीं लिखी गई जिसमें लै का निर्वाह न किया गया हो यहां तक की जिसे हम चंद मुक्त कविता कहते हैं उसमें भी लै के निर्वाह की बात नजर आती है यानि उसका पाठ हम गद्य विधाओं की तरह नहीं करते हैं बलकि उसमें लैों को एक विशेस अंदाज में प्रस्तुत करके चमतकार उत्पन करते हैं उसी तरह लै के साथ कविताओं में एक विशेस्ता शुरू से अंद्य तक आदमिक काल तक शामिल रही है उसे हम बिम्बों का निर्वाह कह सकते हैं गद्य विधा और पद्य विधा में दरसल यह एक बुनियादी फर्क है कोई ऐसी कवितार नहीं लिखे जा सकती जिसमें बिम्बों का निर्वाह न हो बिम्ब अर्थात श्रब्द निर्मित चित्र इसे उदारण से समझें यदि किसी की सुन्दर्ता के बारे में कहना हो कि तुम बहुत सुन्दर हो उसे कहने के लिए हम ऐसा न कहकर यह कहें कि तुम गुलाब की पंखुरी हो या ऐसा कहें कि तुम ओस की बूंध हो तब यह बात बिम्ब में कही गई यानि सुन्दर्ता को कहने के लिए एक दृश्य को सामने रखा गया यही दृश्य वर्णन जब कविता में शामिल किया जाता है तब हम ऐसा कहते हैं कि इस कविता में बिम्ब है बिना बिम्ब के कोई कविता नहीं लिखी जा सकती हिंदी साहित के मशूर आलोचक जिन्होंने हमारे कॉमन सेंस को बनाने का काम किया हिंदी के common sense के निर्मान का काम किया आचायर रामजन शुक्ल ने कहा है कि कविता में अर्थ ग्रहन से काम नहीं चलता विम्ब ग्रहन अपेक्षित है यानि कोई पाठक या भावक या अध्यापक या अध्यापिका कविता का अध्यान करते समय या उसका अध्यापन करते समय वह सिर्फ शब्दों के अर्थ की जानकारी देती है या देता है तब ऐसा हम कह सकते हैं कि कविता के बारे में उसकी समझ ना काफी है यानि जब तक वह शब्दों में वाक्यों में या पूरी कविता से उभरे बिम्ब के बारे में अपनी बात नहीं कहती या नहीं कहता तब तक कविता की समझ नहीं बन सकती यह विशेस्ता पुरानी कविता में भी थी और नई कविता में भी है यानि कविता अध्यापन के समय बिंबो की समझ का होना बहुत जरूरी है प्रिविद्यार्थियों गध्य विधाउं और पद्य विधा के बारे में आपने संपूर्ण जानकारी हासिल की मेरा प्रियास रहा कि आप विधाओं के बारे में अपनी जानकारी मकबूल कर सकें आपने अपनी समझ के साथ यहां जो जानकारी प्राप्त की है वह आपके अध्यान अध्यापन के जीवन में काम आएगी ऐसा मेरा विश्वास है नमस्कार